तो आइए दोस्तों, आज हम डे फोर में कुछ नए कॉन्सेप्ट सीखते हैं। तो सबसे पहला कॉन्सेप्ट है जो हम प्रॉफिट एंड लॉस के सवाल में हम एलिगेशन कैसे लगाते हैं। तो आइए पहला क्वेश्चन देखते हैं। The ratio of the quantities of sugar in which costing twenty rupees per K G and fifteen rupees per K G should be mixed so that there will be neither loss or gain on selling the mixed sugar at the rate of sixteen rupees per K G. तो यानी क्वेश्चन हमारा कह रहा है, हिंदी में देखते हैं। बीस रुपये प्रति किलोग्राम और पंद्रह रुपये प्रति किलोग्राम वाली दो चीनी, दो क्वालिटी की चीनी है, उन्हें किस अनुपात में मिलाया जाए ताकि जो मिक्स्ड चीनी यानी मिश्रित चीनी है वो सोलह रुपये प्रति ग्राम पर जब हम बेचें तो हमें ना ही प्रॉफिट हो और ना ही लॉस हो, यानी ना ही लाभ हो और ना ही हानि हो। तो जब लाभ और हानि नहीं होगा तो इसका मतलब है कि जो हमारा कॉस्ट प्राइस और जो सेलिंग प्राइस है वो बराबर होगा। ठीक है, तो हम इसे एलिगेशन से कैसे करते हैं और रेशियो निकालना है तो एलिगेशन ही सबसे बेस्ट है। तो सबसे पहले लिख लिया हमने फर्स्ट क्वालिटी यानी कि बीस रुपये पर के जी वाली, बीस रुपये पर के जी वाली, उसके बाद पंद्रह रुपये पर के जी वाली, पंद्रह रुपये पर के जी। ठीक है, ये भी कॉस्ट प्राइस दी है, ये भी कॉस्ट प्राइस दी है। अब यहाँ पर प्रॉफिट और लॉस कुछ नहीं हो रहा है, इसका मतलब कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस दोनों बराबर है, तो ये हम कॉस्ट प्राइस भी ले सकते हैं। तो इसे हम सोलह लिख देंगे, सोलह रुपये प्रति किलो। बस एलिगेशन, इस मेथड को कहते हैं एलिगेशन। इन दोनों का डिफरेंस वन, इन दोनों का डिफरेंस फोर, ये वन इस टू फोर ही हमारा आंसर है जिस रेशियो में इन्हें मिलाया जाएगा ताकि ना प्रॉफिट हो ना लॉस हो। आइए एलिगेशन से करने वाला हम दूसरा सवाल देखते हैं कि बोल रहा है there are some pigeons and sheeps in a grazing field, the number of total heads are sixty and total legs are one sixty eight including both pigeons and sheep, the number of sheep. यानी ये सवाल कह रहा है कि एक मैदान है जिसमें कि कुछ कबूतर और कुछ भेड़ें हैं। ठीक है, तो जब सभी सर गिने जाते हैं यानी टोटल हेड्स गिने जाते हैं सभी के तो वो सिक्सटी होते हैं, और जब सभी के पैर गिने जाते हैं तो वन सिक्सटी एट होते हैं। तो बताइए कि नंबर ऑफ़ शीप्स यानी भेड़ कितनी है मैदान में। तो ऐसे सवालों करने के लिए हम एलिगेशन इस्तेमाल करते हैं। और हम इसमें क्या ले लेते हैं, जैसे हमने लिया सबसे पहले पीजन्स, तो पीजन्स को हम पी लिख लेते हैं। तो कितनी टोटल सर साठ है, अगर सब साठ की साठ पूरे सिक्सटी की सिक्सटी अगर पीजन्स होते तो उनके पैरों की संख्या कितनी होती। अब पीजन्स तो दो पैर वाला होता है, तो यानी मान लो कि टोटल साठ की साठ पीजन्स यानी कबूतर है हमारे, और टोटल कबूतर के दो, एक कबूतर के दो पैर होते हैं, तो टोटल पैर कितने हो रहे हैं वन ट्वेंटी। ठीक है, मान लीजिए शीप है, मान लीजिए पूरे सिक्सटी के सिक्सटी हमारे शीप्स हैं और एक शीप के पैर कितने होते हैं? चार। तो टोटल नंबर ऑफ़ शीप्स हमारी कितनी हो रही हैं? टू फोर्टी, ठीक है। और हमें क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि वन सिक्सटी एट पैर हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर एलिगेशन लगाते हैं, एलिगेशन लगाएंगे तो वन सिक्सटी एट और टू फोर्टी का डिफरेंस आएगा, तो यहाँ पर कितना है सेवेंटी टू, और यहाँ वन सिक्सटी एट और वन ट्वेंटी का डिफरेंस कितना आ रहा है फोर्टी टू। जब हम इसका रेशियो निकालेंगे तो ये कितना होगा टू और ये कितना होगा थ्री, ठीक है। तो ये थ्री इस टू टू हमारा आ गया टोटल। अब इससे कितना फाइव, ये टोटल हमारा फाइव है, यानी फाइव टोटल नंबर ऑफ मतलब जानवर हैं। तो ये कितने हैं, पाँच की वैल्यू सवाल में हमको दी रखी है साठ, यानी एक की वैल्यू हमारी कितनी है बारह, यानी शीप हमारी कितनी है ट्वेंटी फोर, ये वन यूनिट की वैल्यू हो गई, और थ्री यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स, यानी थर्टी सिक्स हमारे पीजन्स हैं और ट्वेंटी फोर हमारी शीप्स हैं। हमारा कॉन्सेप्ट नंबर थ्री है कि यदि किसी नंबर में उसका सिक्सटीन सही टू बाय थ्री परसेंट जोड़ दिया जाए तो वो नंबर फोर नाइन फाइव सिक्स हो जाता है, तो ओरिजिनल नंबर क्या होगा। तो सबसे पहले हम इस क्वेश्चन में sixteen two by three percent का फ्रैक्शन निकालेंगे। Sixteen two by three percent का फ्रैक्शन कितना होता है, तो ये होता है वन बाय सिक्स, ठीक है। तो यानी बोल रहा है कि जब सिक्स सिक्स एक ओरिजिनल नंबर है, इसमें इसका वन बाय सिक्स जोड़ दिया जाए, यानी वन जोड़ दिया जाए तो वो नंबर फोर नाइन फाइव सिक्स हो रहा है, यानी सिक्स में वन जोड़ा सेवन, तो सेवन की वैल्यू क्वेश्चन में क्या दे रखी है फोर नाइन फाइव सिक्स, यानी ये इसका कितना टाइम्स है, ये इसका सेवन ज़ीरो एट टाइम्स है। अब हमसे क्या पूछा है ओरिजिनल नंबर, ओरिजिनल नंबर क्या था हमारा सिक्स, तो सिक्स की वैल्यू क्या होगी हमारी, सिक्स की वैल्यू होगी फोर टू फोर एट, ये हमारा आंसर है। हमारा अगला कॉन्सेप्ट है कि एक रेक्टेंगल है, अगर उस रेक्टेंगल की length thirty seven one by two percent increase करी जाए और उसकी ब्रेड्थ ट्वेंटी परसेंट डिक्रीज़ करी जाए तो जो उसके एरिया में परसेंटेज चेंज होगा वो कितना होगा, ठीक है। तो इसके लिए सबसे पहले हम thirty seven one by two percent की फ्रैक्शन देखते हैं कितनी होती है। Thirty seven one by two percent की फ्रैक्शन होती है हमारी थ्री बाई एट, और ट्वेंटी परसेंट की फ्रैक्शन होती है वन बाय फाइव, ठीक है। और जो रेक्टेंगल होता है, रेक्टेंगल का एरिया कितना होता है, तो रेक्टेंगल का एरिया होता है लेंथ इनटू ब्रेथ, यानी कि लंबाई गुणा चौड़ाई।
ठीक है, तो हमारा सवाल क्या बोल रहा है कि यदि उसकी लेंथ जो है यानी लंबाई है वो सैंतीस से एक बटे तीन परसेंट इंक्रीज़ करी जाए, यानी कि एट तो पहले से ही एट से उसको इलेवन कर दिया जाए, तीन इंक्रीज़ हो रही है, ठीक है, और ब्रेड्थ जो है उसको ट्वेंटी परसेंट कम कर दिया जाए, यानी एक बटे एक पे च-, पा-, पाँच पे एक को कम कर दिया जाए, यानी पाँच से चार कर दें, तो एरिया क्या होता है लेंथ इंटू ब्रेड, यानी पहले एरिया कितना था फाइव एट जा फोर्टी, अब कितना है फोर्टी फोर, तो चेंज कितने का आया है, चेंज आया है फोर का, किस पे आया है फोर्टी पे, तो ये हमारा परसेंट निकलेगा, इसे काटेंगे जब तो टेन परसेंट का इंक्रीज़ आया है, चेंज टेन परसेंट का इंक्रीज चेंज आया है। तो हमारा फिफ्थ कॉन्सेप्ट है कि जब भी किसी चीज़ में किसी एक रेट से उस चीज़ को पहले बढ़ाया जाए फिर घटाया जाए तो उसमें चेंज क्या होता है। जैसे कि ये क्वेश्चन बोल रहा है हमारा कि एक पर्सन की जो सैलरी है उसे पहले बीस परसेंट इंक्रीज़ किया, उसके बाद उसे बीस परसेंट कम कर दिया, डिक्रीज़ कर दिया, ठीक है, तो उसके परसेंटेज चेंज सैलरी में क्या होगा। तो इसके लिए एक डायरेक्ट फार्मूला होता है एक्स स्क्वायर अपॉन हंड्रेड, यानी ये एक्स स्क्वायर अपॉन हंड्रेड का डायरेक्ट फार्मूला होता है, और ऐसे केस में हमेशा लॉस होता है। तो इस फॉर्मूले में अगर हम पुट करेंगे तो ये होगा ट्वेंटी परसेंट का होल स्क्वायर अपॉन हंड्रेड, यानी four hundred upon hundred, zero zero cancel, तो फोर परसेंट। और ये हमेशा लॉस होता है जब भी किसी चीज़ को एक रेट से बढ़ाया जाए और फिर उसी रेट से घटाया जाए तो हमेशा लॉस होता है उस केस में, हमेशा, कभी प्रॉफिट नहीं होता। Thank you.